क्या आप जानते हैं कि रितिक रोशन को एश्वरिया के बारे में गलत फहमी थी। मैं ये मानता हूँ कि मुझे इश्वरिया के बारे में गलत फहमी थी। मुझे अफसोस है कई बार खुबसूरती आपके टैलेंट के परे जाती है। दूम जो के शूटिंग के दौरान वितिक को महसूस हुआ कि इश्वरिया सर्फ खुबसूरत चहरा नहीं है। हम उमीद करते हैं कि इश्वरिया रितिक के सचाई से वाकिफ है। आपको क्या लगता है? अपने कामन्स नीचे कामन बॉक्स में डाले और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले। अपने के सचाई भूले और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले।